नमस्कार मैं मानिकुपता सुरागिलाल नियूस चैनल से और जैसे कि आप सभी जानते हैं कि उत्राखंड यदि हम प्रदेश की बात करें तो यहाँ पर मुख्या मंत्री पुशकर सिंग धामी द्वारा लगातार जो है जनता के बीच में एक बात कही जा रही है कि नए उद् से जो निवेश है वो हो रहा हो परन्तु यहाँ पर निवेश के बाद अपने इंडस्ट्राइब करना कितना बड़ा चुनौती मतलब एक बात है कि चुनौती कितनी बड़ी है उस चीज में इसी विश्व में बात्सीत करेंगे आज किच्छा से हमारे बीच में एक उद्य हो गाई होगा और जब इंडस्ट्री का डेवलेमेंट होगा अपना राजसु भी आएगा और रोजगार भी देगा में दिक्कत हमारी मुख के परिशानी है इलेक्टिशीटी बिजली नहीं आने के कारण हम लोगों के 50% पर प्रोडिक्शन हो रहा है जिससे सरकार का तो आ जैसे कि आपने सुना कि यहां पर इनके दुआरा भी अपनी समस्या बताई गई वहीं हम बात करें फाइल कंप्लीशन जी हां जब को इंडस्ट्रियल सेटप किया जाता है तो उससे पहले एक जो प्रक्रिया होती है इसको फाइल कंप्लीशन बोलते है इसके बाद ही आप जापिध कर सकते हैं तो ऐसे में क्या वो चुनौतियां हैं क्या वो दिक्कत है जो एक उत्रा खंड के अंदर लगाने में सामने आती है तो इसी विश्व में मजूद आइस समय देविंदेगरवाल जी सर क्या पताना चाहिए धन्यवाद मानिक जी आपने इस युवाओं के हाथ में आप सोचेंगे मैं देश के नेटित में युवा का स्कमाल क्यों कर रहा हूं लेकिन वह आवश्चक इसलिए है कि जिस प्रकार हमारे इसोची बादमंतरी अपनी पूरी उर्जा के साथ दूर दर्शिता के साथ यह तो कर रहा है देश का वो किसी विकास और सबका विश्वास और मैं समझता हूं कि राष्ट के और प्रदेश के या जंता के विकास के लिए अगर केवल इस पर ही अमल कर लिया जाए तो शायद सभी समस्याओं के समादान हो जाएगा सभी संभावनाएं धरादल पर आ जाएंगी लेकिन ऐसा लगता है कहीं है कहीं इसमें हम से चूक हो रही है हम सब चाहते हैं देश का हर नागरिक चाहता है कि हम मानी पदान मंत्री जी के मानी मुख्य मंत्री जी के सपनों में रंग भर हैं लेकिन हम उनके साल कदमतार नहीं कर पा रहे हैं का कारण है कि हमारे पैरों में जो बेड़ियां पड़ी हैं अगर वो के वर खुल दी जाएं तो हम ना केवल रोजगार में सजन राजस की बढ़ात्री कदेश और देश के विकास में करेंगे समय बद क्रियानमन बहुत बड़ी आवश्कता है पॉलिशी सकारात्मकों नकारात्मकुत भी हो लेकिन अगर बुनियादी समस्याओं का निदान तहसीर इस्तर पर हो जाए जिसके लिए वह अथरिटी रखते हैं हर कार के लिए मुख्यमंत्री के पास देरदू नही चीजें भी ना तो समय से उनका समधान मिल रहा है और नहीं मार्दोशन भी बहुत समय बाद बहुत प्रयास करने के बाद हमें मानूं पड़ता है कि जिस इस तर पर हम प्रयास कर रहे थे वह इसके लिए उप्लुक ठाही नहीं है तो मेरा निविदन यही है कि हमें सगारत को नीतिया मिले हमारे आविदनों पर समय बद क्रियान मन हो और कंप्रेटी पॉलिसी हमारे सामनी हो क्योंकि जैसा मुस्तिपूर पिमोरी जी ने बताया कि अगर हम अपनी ओद्योग पूरी कैपैस्टिप नहीं चला सकते तो निश्यत रूप से रोजगार का अफसर बहुत से लोगों के हाथ से चला जाएगा राजस में शती होगी हमारा नुफसान तो हो गई लेकिन सबसे बढ़ी शती प्रदेश की और देश की होगी क्योंकि बहुत सारी इंडेस्ट्री जब सीख होने लगेंगी तो आज जो पूरे देश में चर्चा का विशह बैंकों के एंपी है शभाविक रूप से बढ़ेंगे श्रमिकों में जो असंतोश है युदी बढ़ेगा और बहुत सारी समस्षा हैं जो उसे जोड़ियों सता अलग होकर बहुत समय तक हम उत्रप्रदेश की और देखते रहें अपनी पॉलिसी के लिए हम उसी नीती और नियत के साथ आज भी देखें इस प्रकार से हमारा निकट प्रदेश हमारा सहुदर प्रगति कर रहा है उसी पत पर हमी चले जन्यवाद तो यह हमारे बीच में जुड़े थे किछा से एमडी भ्रमी मिलके और साथ ही हमारे साथ सीमडी मौजूद थे के वेस ग्रूप के जिन्नों ने हमें जो असली समस्या है उससे अफगत करा है वही है मैं सुबे के मुख्यमंतरी पुशकर सिंग धामी जी का ध्यान जो है वो भी यहां केंद्रित कर प्रदेश करने पड़ रही है वो कहीं न कहीं समस्या पूरे प्रदेश की है क्योंकि एक प्रदेश को चलाने के लिए इंडेस्टिलिस्ट और ये जो उध्योग पति हैं क्या भूमी का निवाते हैं यह अब सभी जानते हैं मैं सुरागिलाल न्यूज चैनल से मानि गुप प्रदेश